जय हिंद दोस्तों, आज झारखंड करंट अफेयर के अंतर्गत खूंटी जिला का महत्वपूर्ण करंट अफेयर 2022-23 को देखेंगे और विस्तार से समझने का प्रयास करेंगे। साथ में खूंटी जिला से जितना भी स्टैटिक्स क्वेश्चन पूछा जा सकता है उसको भी एक साथ देखते हुए चलेंगे। तो जितना भी आपको झारखंड संबंधित क्वेश्चन पूछा जाएगा वो सारा यहाँ पे कवर हो जाएगा। कहने का मतलब कि करंट अफेयर तो कवर होगा ही, इसके साथ साथ स्टैटिक्स भी कवर हो जाएगा। तो 40 नंबर का जेएसएससी में जो क्वेश्चन पूछा जाएगा उसमें यहाँ से सारा क्वेश्चन आने का चांस बनता है। इसके बाद आप जेपीएससी देंगे तो जेपीएससी में भी यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो करंट अफेयर स्टैटिक्स दोनों अच्छे से देखिएगा और हो सके तो पेन पेपर सब कुछ लेकर बैठिएगा और लिखते भी चलिएगा, क्योंकि जितना भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होगा यहाँ कुछ भी छोड़ा नहीं गया है। आप देख सकते हैं कि इतना सारा फैक्ट दिया गया है, बस चीज़ों को अच्छे से देखिएगा और समझते हुए चलिएगा। अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोग का एक लाइक जो होता है ना वही मोटिवेशन का काम करता है। वैसे लाइक करने में आप लोग को तो पैसा नहीं लगता है, लेकिन हम लोग को काम करने में ऊर्जा ज़रूर वहाँ से मिलता है। तो आप लोग थोड़ा एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोग का लाइक और सब्सक्राइब ही प्यार दिखता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। खूंटी जिला का पहले करंट अफेयर देखेंगे, उसके बाद स्टैटिक्स क्वेश्चन को भी देखेंगे पूरा तरीका से। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। खूंटी जिला के पूर्व सांसद कड़िया मुंडा को पीएम केयर फंड में ट्रस्टी बनाया गया है। याद रखिएगा, पीएम केयर फंड के ट्रस्टी कौन बनाए गए हैं? तो ये कड़िया मुंडा बनाए गए हैं और खूंटी जिला के ये पूर्व सांसद रहे हैं, तो इसको याद रखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। Digital skill university, skill university का निर्माण जो है वो खूंटी में किया जाएगा। तो याद रखिएगा, डिजिटल स्किल यूनिवर्सिटी का निर्माण जो है वो कहाँ पर किया जाएगा? तो खूंटी में किया जाएगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। खूंटी जिला के चाईबासा रोड में जनजातीय मामले के मंत्री, मतलब आप लोग को पता होगा अर्जुन मुंडा है, तो इनके द्वारा सैनिटेशन पार्क का उद्घाटन किया गया है। तो इसको ध्यान में रखिएगा, सैनिटेशन पार्क का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? केंद्रीय जनजातीय मामले के मंत्री अर्जुन मुंडा के द्वारा किया गया है। कहाँ पे? तो खूंटी में किया गया है। और ये पार्क का मुख्य आकर्षण का केंद्र अगर देखा जाए तो बिरसा मुंडा का जो प्रतिमा यहाँ पे लगाया गया है तो वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। बिरसा मुंडा का प्रतिमा को यहाँ पे लगाया गया है सैनिटेशन पार्क में, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। मिलेट्स महोत्सव का आयोजन जो है वो खूंटी में किया गया। याद रखिएगा, मिलेट्स महोत्सव का आयोजन कहाँ पे किया गया? खूंटी में किया गया है। और मिलेट्स का मतलब होता है मोटा अनाज, ठीक है, मोटा अनाज।
अनाज, ठीक है, मोटा अनाज होता है इसमें। और याद रखिएगा 2023 को यूनाइटेड नेशन जो है मिलेट वर्ष के रूप में मना रहा है। 2023 को किस वर्ष के रूप में मना रहा है? तो मिलेट्स वर्ष के रूप में यूनाइटेड नेशन मना रहा है, यूएन मना रहा है, ठीक है। ये भारत के कहने पर ही इस वर्ष को मोटे अनाज का वर्ष घोषित किया गया है, तो याद रखिएगा 2023 को। और जी ट्वेंटी का जो बैठक हुआ था ना, उसमें भी मोटा अनाज का सारा आइटम रखा गया था खाने पीने का, ठीक है। मोटा अनाज के अंतर्गत आप लोग को पता मक्का, बाजरा, ज्वार ये सब आता है। एक संदेश विश्व में दिया गया इससे कि मोटा अनाज भी अच्छा खाना होता है और इस खाना को खाकर भी आदमी जीवित रह सकता है, अच्छा ज़िंदगी जी सकता है। तो ये यहाँ पर कहने का मतलब था 2023 इस वर्ष को मनाया जा रहा है और मिलेट महोत्सव का आयोजन यहाँ पे खूंटी में किया गया है, तो इसको थोड़ा सा याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हेल्थ और न्यूट्रिशन के मामले में देखा जाए तो पूरा देश में खूंटी जो है पहले स्थान पर रहा है। पूरा देश में नीति आयोग का ये रिपोर्ट था, उसमें हेल्थ और न्यूट्रिशन का जो मामला में रिपोर्ट जो दिया नीति आयोग, इसने बताया कि पूरा देश में खूंटी जो है पहले स्थान पर रहा है। ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर आवास योजना में प्रथम स्थान पर खूंटी जिला रहा है। याद रखिएगा बाबा भीमराव अंबेडकर जो आवास योजना था उसमें प्रथम स्थान पर कौन रहा है? तो ये खूंटी जिला ही रहा है। हेल्थ और न्यूट्रिशन में भी खूंटी जिला नीति आयोग के अनुसार पूरे देश में रहा है, तो इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट है, वन जिला वन प्रोडक्ट के अंतर्गत खूंटी का जो लाह है, ठीक है, लाख नहीं लाह कहीं कहीं लिखा रहता है, तो लाह को यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय पहचान दिया जाएगा। मतलब वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के अंतर्गत जो भी आइटम को चयन किया जाता है तो उसका राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पहचान बनाने के लिए ये किया जाता है। तो हर जिला में एक प्रोडक्ट को विशेष महत्व दिया जा रहा है, तो खूंटी में लाह को दिया जा रहा है क्योंकि लाह का उत्पादन सबसे ज़्यादा खूंटी में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। बिरसा मुंडा के जन्मदिन को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाना प्रारंभ हुआ है। तो याद रखिएगा 15 नवंबर को बिरसा मुंडा का जन्मदिन होता है, इसी दिन को राष्ट्रीय स्तर पर जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाएगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, याद रखिएगा इसको। ये भी एक प्रकार से करंट अफेयर है क्योंकि 2020-21 में ये चालू हुआ था मनाया जाना, ठीक है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। हाल ही में बिरसा मुंडा के जन्मदिन पर झारखंड अपना सत्ताईसवां स्थापना दिवस मनाया है 15 नवंबर 2023 ईस्वी को, तो इसको याद रखिएगा। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, हालांकि ये चीज़ को सब लोग जानता है क्योंकि 15 नवंबर 2000 ईस्वी को झारखंड जो है वो क्या हुआ था, तो झारखंड बना था। तो उसके बाद ये तेईसवां इसका स्थापना दिवस मना है, मतलब तेईस साल का झारखंड हो गया है, झारखंड युवा हो गया है, लेकिन युवाओं को यहाँ पे रोजगार जो है वो एकदम नहीं मिल रहा है, नौकरियाँ भी नहीं मिल रहा है, क्योंकि वैकेंसी बहुत कम आ रहा है, ना के बराबर आ रहा है। ये बहुत ख़राब स्थिति बोला जा सकता है। नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। खूंटी जिला के सांसद जो चुने गए हैं अर्जुन मुंडा, ये देश में जनजातीय मामले के कैबिनेट मंत्री हैं। और देखा जाए तो आपको ज्ञात होगा कि सबसे कम वोटों के अंतर से 2019 के चुनाव में यही विजय प्राप्त हुआ है इन्हीं को। मतलब झारखंड में जो 14 लोकसभा क्षेत्र है, मतलब जो सांसद बनते हैं यहाँ से, तो सांसदों में अगर देखा जाए तो 14 में से जो सांसद बनते तो यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी के सांसद बने हैं ये खूंटी जिला से, कौन? अर्जुन मुंडा। सबसे कम अंतर से ये जीते हैं और जनजातीय मामले के कैबिनेट मंत्री हैं। झारखंड के क्षेत्र से एकमात्र कैबिनेट मंत्री जनजातीय मामले के और यही हैं। मतलब कुल मिला के कोई भी राष्ट्रीय स्तर पर जो देश का कोई भी मंत्रिमंडल में शामिल है कैबिनेट में, तो मात्र कौन है? अर्जुन मुंडा। तो थोड़ा सा इसको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। बात आया पीडीएफ का, तो किसी को भी इस तरह का पूरा पीडीएफ चाहिए, 24 जिला 24 करंट अफेयर का पूरा पीडीएफ, इसके साथ साथ आर्थिक सर्वेक्षण, बजट, खेलकूद, योजना, परियोजना, इस तरह का बहुत सारा है, और कुछ हॉट टॉपिक, फिर जनजाति, इसके बाद देखा जाए खेलकूद, ये सब चाहिए इस तरह का फॉर्म में लिखा हुआ बहुत अच्छे तरीका से। तो आप लोग इस नंबर पर, यहाँ पे जो नंबर दिया गया है इस पर सीधे कांटेक्ट करके पीडीएफ ले सकते हैं। आपका ये पीडीएफ 100% किसी भी झारखंड के एग्जाम में वर्क करेगा, काम करेगा। एक बार आप इसको देख लीजिएगा, आपको इससे कुछ भी बाहर नहीं आने वाला है। तो इस नंबर पर कांटेक्ट करके आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं, nine seven nine eight seven seven one three seven five, इस नंबर पर आप कांटेक्ट कीजिएगा, आपको पीडीएफ से संबंधित यहाँ जानकारी मिल जाएगा। ठीक है भाई साहब, यहाँ पे आप लोग बिना एडवर्टीजमेंट का आप वीडियो देख रहे होंगे, क्योंकि अब एडवर्टीजमेंट नहीं आ रहा है, क्योंकि गूगल जो पिन भेजा था इसमें वेरीफाई नहीं हो पाया, पिन मिला ही नहीं, तो सारा जो ऐड है हटा दिया गया है। तो कुल मिला के जितना भाई लोग पीडीएफ खरीद रहे हैं उसी से मेरा एक प्रकार से यहाँ थोड़ा मोड़ा हेल्प हो रहा है। बाकी ये यूट्यूब जो है किसी काम का एक प्रकार से नहीं बचा, क्योंकि अब इसमें ऐड नहीं चलता है, मतलब तो ऐड नहीं चलेगा तो इससे हमको कुछ फ़ायदा नहीं होगा। कुल मिला के आप जो भी पीडीएफ खरीदते हैं, थोड़ा मोड़ा आप लोग जो हेल्प करते हैं उसी से हेल्प होता है। बाकी देखिएगा एक भी वीडियो में ऐड नहीं होगा, एक भी वीडियो में ऐड नहीं चलेगा, बिना ऐड का सारा है। तो कुल मिला के आपको अब किसी तरह का बाधा नहीं होगा। लेकिन उन सब भाइयों को धन्यवाद जो पीडीएफ खरीद रहे हैं, वो उन्हीं के कॉपरेट से ये चैनल चल रहा है, नहीं तो फिर ये चैनल पूरी तरीक़ा से एक प्रकार से डेड हो चुका है, मतलब कि ये मोनेटाइजेशन अब इसमें नहीं होगा। कुल मिला के ये अब इसमें ऐड नहीं चलेगा, कुछ नहीं होगा। तो आप ही लोग के सहयोग से ये चैनल चल रहा है। बहुत लोग बोलते हैं कि पेड पीडीएफ ले आए, अरे भाई इतना कम सस्ते में आपको कहीं इतना अच्छा कंटेंट नहीं मिलेगा। एक एक जगह पर इतना मेहनत करके कंटेंट दिया जाता है, तो कोई बड़ी बात नहीं है आप लोग के लिए, ठीक है। लेकिन हमारे लिए आपका जो भी थोड़ा सा छोटा सा सहयोग होता है वो मेरे लिए बहुत बड़ा होता है। तो धन्यवाद आप सबको जिन्होंने इतना कोऑपरेट किया है। नेक्स्ट देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ से रहेगा खूंटी जिला से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। तो खूंटी जिला से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। पहला, इसका स्थापना। इसका स्थापना जो हुआ था 12 सितंबर 2007 ईस्वी को हुआ था। खूंटी का स्थापना कब हुआ था? 12 सितंबर 2007 ईस्वी को हुआ था, याद रखना है। क्षेत्रफल अगर देखा जाए तो इसका क्षेत्रफल कितना है, तो 2611 वर्ग किलोमीटर में इसका क्षेत्रफल है। 2611 वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है, किसका? खूंटी का। नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, अनुमंडल जो है इसका एक ही है, खूंटी केवल इसका एकमात्र अनुमंडल है। विधानसभा अगर देखा जाए तो दो है, विधानसभा कितना है? दो है, तोरपा और एक खूंटी खुद है। उसके बाद प्रखंडों की संख्या अगर देखा जाए तो इसमें छः मात्र प्रखंड है। कितने प्रखंड है? छः हैं। अगर यहाँ देखा जाए तो इसका अन्य नाम क्या है, खूंटी का अन्य नाम जो है वो लाह नगरी बोला जाता है, लाह नगरी कहा जाता है। लाह का सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ पर होता है? तो खूंटी में होता है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, यहाँ से अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। प्रमुख नदी अगर देखा जाए तो कारो, तंजना और चत्ता, ये जो है नदियां हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा कारो और एक तंजना। तंजना पूछा एक बार, ठीक है, तो याद रखिएगा तंजना जो है इसी की नदी है खूंटी का, तो इसको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। पर्यटन स्थल जो दो तीन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे बहुत महान महान लीडर का जन्म हुआ है, तो इसीलिए पर्यटन स्थल इंपॉर्टेंट रहेगा। पर्यटन स्थल और देखने योग्य स्थल में सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर आता है पांच घाघ जलप्रपात। पांच घाघ नहीं है, पंच घाघ है, पंच घाघ, ठीक है, पंचघाघ जलप्रपात है। तो ये पंचघाघ जलप्रपात जो है खूंटी में है। बिरसा मृग विहार, कहीं कहीं लिखता है बिरसा मृग विहार जो है वो काला माटी रांची में है। आप लोग एक बार बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि बिरसा मृग विहार कहाँ पे है। कहीं कहीं आपको लिखा लिखा हुआ मिल जाएगा बिरसा मृग विहार काली माटी मतलब रांची, ठीक है। तो याद रखिएगा ये कहीं कहीं आपको मिलेगा बिरसा मृग विहार खूंटी में है, ठीक है। इसके बाद उलीहातू, बिरसा मुंडा का जन्मस्थली उलीहातू जो है वो खूंटी में है और यहीं पर हाल फिलहाल में जो है द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति बनने के बाद आई थी, ठीक है। माला अर्पण की थी, यहाँ पे गई थी उलीहातू और घूमी थी, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पर इंपॉर्टेंट है डोमवारी पहाड़। डोमवारी पहाड़ जो क्षेत्र है वो भी बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि बिरसा मुंडा से इसको जोड़कर देखा जाता है, तो इसको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट है प्रमुख खनिज उद्योग अगर देखा जाए तो लाह यहाँ पर है। उसके बाद बालू से संबंधित उद्योग, पत्थर से संबंधित उद्योग यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब वनों उत्पाद, जैसे लाह जो है वो एक प्रकार का वनों उत्पाद है, तो इसी तरह का उद्योग आपको देखने को मिलेगा। वनों से संबंधित उत्पाद यहाँ पर होता है, तो याद रखिएगा। जब झारखंड आज़ाद हुआ था ना, तो वनों उत्पाद का जीडीपी में, झारखंड के एसजीडीपी में इसका योगदान 1.5% था, जो अब घट करके हो गया है बहुत कम। तो मेरे कहने का मतलब ना, लाह एक प्रकार के वनों उत्पाद है, तो यहाँ पर इसको थोड़ा ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट है प्रमुख व्यक्तित्व और स्वतंत्रता संग्राम के नायक में बिरसा मुंडा का नाम आता है, गया मुंडा का नाम आता है। उसके बाद जयपाल सिंह मुंडा, जयपाल सिंह मुंडा को मरांड गोमके कहा जाता है। मरांड गोमके जयपाल सिंह मुंडा 1928 के एम्स्टर्डम ओलंपिक में मतलब ये गोल्ड मेडल लाए थे, पहला मतलब इनके कप्तानी में गोल्ड मेडल आया था हॉकी के क्षेत्र में। तो याद रखिएगा बिरसा मुंडा का दूसरा रूप जयपाल सिंह मुंडा को ही कहा जाता है, तो इसको भी याद रखेंगे। बिरसा मुंडा के बारे में तो सब जानते हैं कि बिरसा मुंडा के नाम पर ही झारखंड अपना स्थापना दिवस मनाता है, मतलब जन्मदिन पर ही। और बिरसा मुंडा को भगवान भी कहा जाता है, धरती आभा भी कहा जाता है। उलगुलान जो हुआ था अठारह सौ पंचानवे से उन्नीस सौ ईस्वी के बीच में चला था, जिसको मुंडा विद्रोह कहते हैं, उसके प्रमुख नायक यही थे। ये सब याद रखेंगे। दाहिना हाथ मतलब राइट हैंड जो है गया मुंडा का बोला जाता है। बिरसा मुंडा के राइट हैंड थे कौन? गया मुंडा, तो ये भी खूंटी से संबंधित थे, याद रखिएगा। उसके बाद कड़िया उरांव, कड़िया उरांव का भी संबंध यहीं से है। सुशील हांसदा का संबंध यहाँ से है। नीलकंठ सिंह मुंडा का संबंध यहाँ से है। बताइएगा कमेंट बॉक्स में नीलकंठ सिंह मुंडा कौन थे, नीलकंठ सिंह मुंडा कौन थे। नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट है, खूंटी जिला का जो उलिहातू ग्राम है बिरसा मुंडा का जन्मभूमि रहा है, तो इसको याद रखेंगे। बिरसा मुंडा का जन्मभूमि कौन सा रहा है, तो उलिहातू रहा है, और ये भी खूंटी में है। रक्षा शक्ति विश्वविद्यालय जो है ना, रक्षा शक्ति विश्वविद्यालय का निर्माण जो है वो कहाँ पर हो रहा है, तो खूंटी में हो रहा है, तो इसको भी याद रखिएगा। रक्षा शक्ति विश्वविद्यालय का निर्माण कहाँ पे हो रहा है, तो खूंटी में हो रहा है। नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट है, लाह का सबसे ज़्यादा उत्पादन खूंटी में होता है। लाह का सबसे ज़्यादा उत्पादन खूंटी में होता है, इसीलिए वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के अंतर्गत लाह को ही शामिल किया गया है खूंटी में, तो इसको भी याद रखिएगा, अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे, प्रमुख बौद्ध स्थली जो है, बेलवा दाग, बेलवा दाग जो है वो खूंटी में स्थित है। यहाँ पर बताया जाता है कि एक बौद्ध टीला प्राप्त हुआ है, ठीक है, बौद्ध टीला प्राप्त हुआ है जिसको नालंदा विश्वविद्यालय से जो ईंट प्राप्त हुआ है वहाँ से जोड़कर इसको देखा जाता है। तो ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर भी बौद्ध का कुछ अवशेष हुआ करता था। तो याद रखिएगा बौद्ध के प्रमुख स्थलियों में मतलब बेलवा दाग का प्रमुख स्थान आता है, जो कहाँ पे है, तो यहीं पर है, मतलब खूंटी में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट और इम्पॉर्टेंट है, थोड़ा सा देखिए दोस्तों लोग, थोड़ा आप लोग शेयर कीजिए, मतलब दो, अपने दोस्तों में आपस में शेयर कीजिए। कहने का मतलब है कि 2000 सीट है तो कम से कम 2000 लोग तो वीडियो देखे, ठीक है, इतना लोग तो कम से कम देखे। इतना इतना मेहनत करके आप लोग के पास कंटेंट लाते हैं, लेकिन लोग देखता ही नहीं है, तो पढ़ाने से कोई फ़ायदा लगता नहीं। ये तो शुक्रिया हम कहते हैं कि ये सीरीज़ को हम कंप्लीट इसलिए करवा दिए क्योंकि 24 जिला 24 करंट अफेयर के लिए बहुत सारे लोगों ने पीडीएफ खरीदा है, ठीक है, तो उन सबको पीडीएफ देना होता है, इसीलिए हम कंप्लीट किए। नहीं तो अगर लोग नहीं खरीदता, हमने प्रॉमिस अगर कर दिया तो फिर हमको करना पड़ जाता है। एक भी लोग अगर खरीदा रहता ना, चाहे एक लाख लोग खरीदे चाहे एक खरीदे, अगर हमने प्रॉमिस कर दिया कि जितने लोग इसको खरीदेंगे तो 24 जिला 24 करंट अफेयर, उसके बाद खेल कूद योजना परियोजना ये सब दे देंगे, तो हम अपना प्रॉमिस से पीछे नहीं हटते हैं। इतना मेहनत करके देते हैं, लेकिन हज़ार लोग भी नहीं देखेगा तो क्या फ़ायदा वीडियो देने से। लेकिन उनका एक है कि शुक्रिया कि पीडीएफ लोग खरीदा है तो हमको देना पड़ रहा है वीडियो भी, और उस सबको पीडीएफ भी हमको देना पड़ता है, ठीक है। आप लोग थोड़ा कोऑपरेट कीजिए। कंप्यूटर साइंस ये सब हमको मन था कि हॉट हॉट टॉपिक पढ़ा दें, लेकिन लोग देखता ही नहीं तो पढ़ा के क्या करेंगे। अगर हम ही को देखना रहता तो हम पढ़ा देते, लेकिन हमको नहीं देखना है, ठीक है। हम अपना चैनल को देख भी नहीं सकते, एक बार भी देखने से दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। तो कुल मिला के आप लोग नहीं देखेंगे तो फिर पढ़ाने से कोई फ़ायदा है नहीं। देख लीजिए नेक्स्ट आगे देखते हैं। खुट्टी का नामांकन जो है वो महाभारत की कुंती के नाम पर पड़ा है। कुंती से ही खुट्टी निकला है, ये याद रखिएगा, ठीक है। कुंती से ही खुट्टी निकला है तो कुंती के नाम पर पड़ा है, याद रखिएगा इसका। नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट है, खुट्टी और लोहरदगा अगर दो जिला देखेंगे तो झारखंड का ये एकमात्र ऐसे जिले हैं जहां पर इसका सीमा किसी राज्य के साथ नहीं लगता है। मतलब कि झारखंड में जो 24 जिला है, ठीक है, झारखंड में कितने जिले हैं तो 24 जिला है, तो 24 जिला में 22 का सीमा किसी न किसी से लगता है, सीमा किसी न किसी से लगता है, लेकिन दो का सीमा नहीं लगता है। तो दो में से एक खुट्टी है और एक आपका लोहरदगा जो किसी से सीमा नहीं बनाता है। तो इसको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट और इंपॉर्टेंट है, झारखंड में सर्वाधिक जो है जनजाति प्रतिशत आपको खूंटी में देखने को मिलेगा। लगभग तिहत्तर प्रतिशत जनजाति जो है वो यहाँ पे निवास करती है। मतलब खूंटी का सौ प्रतिशत आबादी है, उसमें से सौ में से मान लेते हैं कि तिहत्तर लोग क्या हैं यहाँ पे जनजाति रहते हैं। तो सबसे ज़्यादा प्रतिशत में जनजाति कहाँ रहते हैं? तो खूंटी में रहते हैं। और रांची में सबसे ज़्यादा संख्या में, सबसे ज़्यादा संख्या में जनजाति जो है एसटी रांची में रहते हैं। दस लाख से अधिक जनजाति जो है वो यहाँ पे निवास करते हैं, तो इसको थोड़ा याद रखिएगा। अब यहाँ पे देखेंगे तो खूंटी जो है 12 सितंबर 2007 ईस्वी को रांची से कट करके अलग जिला के रूप में अस्तित्व में आया था, तेईसवां जिला बना था झारखंड का, तो इसको भी याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट है, खूंटी जब जिला बना था उसके पूर्व उन्नीस सौ दो ईस्वी में वो रांची से का एक अनुमंडल बना था, ठीक है, उन्नीस सौ दो ईस्वी में रांची का एक अनुमंडल बना था और दो हज़ार सात में बारह सितंबर को एक अलग जिला बन गया, तो इसको थोड़ा सा याद रखिएगा। और इसी समय दो उन्नीस सौ दो ईस्वी में छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम का सर्वे चालू हुआ था, तो याद रखिएगा C N T, C N T का सर्वे चालू कब हुआ था? उन्नीस सौ दो ईस्वी में। कंप्लीट कब हुआ? उन्नीस सौ तीन ईस्वी में। और लागू कब हुआ सी एन टी? तो उन्नीस सौ आठ ईस्वी में, ठीक है, उन्नीस सौ आठ ईस्वी में लागू हुआ। तो ये भी कभी-कभी पूछ देता है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। बिरसा मुंडा का संबंध जो है वो देखा जाए तो मुंडा विद्रोह से है, जो प्रारंभ कब हुआ था? तो अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में प्रारंभ हुआ था, उन्नीस सौ ईस्वी तक चला था और बाद में हैजा से मृत्यु हो जाने के बाद जो है वो पूरी तरीका से ये ठंडा पड़ जाता है आंदोलन। अब बिरसा मुंडा आंदोलन जो है ना वो सरदारिया आंदोलन से प्रभावित था। किससे प्रभावित था? सरदारिया आंदोलन से प्रभावित था। जब सिक्स जेपीएससी में हम लोग मेंस लिख रहे थे तो वहाँ पे एक झारखंड से क्वेश्चन हिस्ट्री में था कि बिरसा मुंडा आंदोलन सरदारिया आंदोलन से किस प्रकार से प्रभावित है, तो इस पर चर्चा करें, इसको लिखें। तो चालीस नंबर का एक क्वेश्चन था ये और लिखना था, ठीक है। तो बिरसा मुंडा सरदारिया आंदोलन से प्रभावित था। सरदारिया आंदोलन जो है उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में प्रारंभ हुआ था और ये अठारह मतलब अठारह सौ अंठावन ईस्वी में प्रारंभ हुआ था और अठारह सौ पंचानवे ईस्वी तक ये ठंडे बस्ते में पड़ गया था, मतलब ठंडा पड़ गया था। और यहीं से फिर बिरसा मुंडा इस आंदोलन को ही सर एक प्रकार से सरदारिया आंदोलन को ही बढ़ाने का काम किए थे और आगे तक ले गए थे। तो इसको लिखना था पूरी तरीका से। ये छठी जेपीएससी मेंस लिखने के समय ये हमको क्वेश्चन मिला था मेंस में और चालीस मार्क्स का एक क्वेश्चन था। तो इस ये चीज़ से हमको दिमाग में था। और याद रखिएगा सरदारिया आंदोलन उन्नीस सौ अंठावन में प्रारंभ हुआ था, ठीक है।
तो ये जितना भी इम्पॉर्टेंट है यहाँ पर हम फैक्ट, एडिशनल फैक्ट भी बताएं और जितना भी हम मतलब करंट अफेयर बताएं वो बहुत महत्वपूर्ण है। आप इसको एक बार अच्छे से कर लीजिएगा। भाई लोग जो पीडीएफ नहीं खरीदे होंगे खरीद लीजिएगा, क्योंकि आप लोग का यही छोटा सा सहयोग जो है वो हमको हेल्प करेगा यहाँ, ठीक है, कुल मिला के सर्वाइव करने में और इस चैनल को आगे बढ़ाने में। बिना एडवर्टीजमेंट का ये चैनल चलेगा, मतलब इसमें हमको कोई एक रुपया यूट्यूब नहीं देगी और उसके बाद भी हम यहाँ पे चैनल आप लोग के सामने चलाते रहेंगे, इसको बंद नहीं करेंगे। नहीं तो चाहते तो इस पे वीडियो रोक करके हमारा एक और चैनल है Easy For Study, ठीक है। इस तरह से करंट अफेयर और स्टैटिक्स पूरा हुआ। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोग का यही प्यार हमको दिखता है, और थोड़ा ज़रूरतमंद दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।